नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट करप्शन 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे कि किसी भी ग्राम पंचायत के मुखिया या प्रधान के द्वारा अपने पंचायत में किए गए भ्रष्टाचार का उजागर किस प्रकार rti लगाकर कर सकते हैं, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं, जो नए हैं, वो लाल कलर का बटन का सब्सक्राइबर का बटन है वो अवश्य दबा लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे इस तरह से भ्रष्टाचार में संलिप्त पदाधिकारी या नेता या कोई अन्य के लोक सेवक द्वारा अगर भ्रष्टाचार किया जाता है या अपने क्षेत्र का कार्य नियमानुसार सौ समय नहीं किया जाता है तो इसके बारे में rti किस प्रकार लगाकर उसकी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, जिससे भ्रष्टाचार का खुलासा आसानी से हो सके। चलिए हम लोग जानेंगे ग्राम पंचायत के मुखिया या प्रधान के खर्च पर किस प्रकार rti लगाएंगे। suchna ka adhikar adhiniyam rti एक बहुत ही अच्छा कारगर हथियार है आम जनता के लिए, जिससे इसकी जानकारी आसानी से हम लोग rti act 2005 के तहत प्रपत्र को डालकर अवश्य ले सकते हैं। जिन्हें प्रपत्र क का फॉर्म होगा वो फॉर्म भर कर ले सकते हैं या सादे कागज़ पर साफ से लिख सकते हैं या टाइप करवा सकते हैं। लिखेंगे सेवा में लोक सूचना पदाधिकारी, विभाग या कार्यालय का नाम, तो प्रखंड कार्यालय, जिस भी प्रखंड के मुखिया या प्रधान के बारे में जानकारी लेंगे, उस क्षेत्र में हुए खर्च के बारे में जानकारी लेंगे, तो वो किस प्रखंड के अंतर्गत, प्रखंड का मतलब होता है ब्लॉक, किस ब्लॉक के अंतर्गत है उस ब्लॉक का नाम लिखेंगे और जिला का नाम लिखेंगे, डिस्ट्रिक्ट का नाम यहाँ लिख देंगे। आवेदक अपना नाम, पिता का नाम, पूरा पता अवश्य लिखेंगे पिन कोड सहित। तीसरा, मांगी गई सूचना, जिस भी प्रखंड के, जिस पंचायत के बारे में आप जानकारी लेना चाहते हैं उस ग्राम पंचायत का यहाँ नाम लिखेंगे। ग्राम पंचायत के संबंध में निम्नलिखित जानकारी का विवरण शीघ्र प्रदान करें। अब है कि आपको किस वर्ष, किस पंचवर्षीय या जिस भी वर्ष के बीच आपको जानकारी लेना हो वहाँ लिखेंगे। एक नंबर देखिए, वर्ष 2015 से 2020 या 2020 से 2022, जो उस वर्ष के बीच आप लेना चाहते हैं सूचना उस वर्ष का नाम लिखेंगे। के मध्य जिस पंचायत का यहाँ नाम होगा उसी पंचायत का यहाँ नाम होगा। ग्राम पंचायत को योजनाएं मदों के तहत कितनी राशि आवंटित की गई है, आवंटनों का वर्षवार ब्यौरा दें, मतलब प्रत्येक वर्ष का अलग अलग ब्यौरा दें।
बी में लिखेंगे उसी पंचायत का नाम, ग्राम पंचायत द्वारा इस दौरान कराए गए सभी कार्य से संबंधित विवरण दें। पहला है कार्य का नाम, दूसरा कार्य का संक्षिप्त विवरण, तीसरा कार्य के लिए स्वीकृत राशि, चौथा कार्य स्वीकृत होने की तिथि, पांचवा कार्य समाप्त होने की तिथि, कार्य कराने वाले एजेंसी का नाम। अगला है कार्य शुरू होने की तिथि, अगला कार्य के लिए ठेका किस दर से दिया गया है, कितनी राशि का भुगतान किया जा चुका है, कार्य के रेखाचित्र की प्रमाणित प्रति, कार्य कराने का निर्णय कब और किस आधार पर लिया गया, इससे संबंधित निर्णयों की प्रति भी उपलब्ध कराएं। बारह में है उन अधिकारी या कर्मचारी का नाम और पदनाम बताएं जिन्होंने कार्य का निरीक्षण किया और भुगतान की स्वीकृति दी। इसके द्वारा कार्य के किस भाग का निरीक्षण किया गया। अगला कार्य के ऑर्डर रजिस्टर एवं लेबर रजिस्टर की प्रति भी उपलब्ध कराएं। इस प्रकार कार्य के बारे में जानकारी और उस पर हुए खर्च और किस पदाधिकारी कर्मचारी द्वारा किस योजनाओं का आवंटित किया गया, उस पर किस पदाधिकारी द्वारा निरीक्षण किया गया, भुगतान किया गया। इस प्रकार हम लोग ग्राम पंचायत में हुए खर्च की जानकारी लेकर भ्रष्टाचार का उजागर कर सकते हैं। इसके लिए दस रुपये का शुल्क देना पड़ता है, या जो बीपीएल धारी हैं, जो राशन कार्ड धारी हैं, गरीबी रेखा से नीचे के हैं, वो निःशुल्क सूचना ले सकते हैं। तो शुल्क के रूप में हम लोग दस रुपये का भारतीय पोस्टल ऑर्डर, बैंक ड्राफ्ट या बैंक चेक या नॉन जुडिशरी स्टाम्प से रसीद संख्या उसमें होता है, वो भरकर शुल्क जमा करेंगे, अपना हस्ताक्षर करेंगे, स्थान का नाम लिखेंगे, अपना मोबाइल नंबर दे सकते हैं और डेट अवश्य देंगे। इस प्रकार हम लोग rti लगाकर किसी भी ग्राम पंचायत के मुखिया या प्रधान के द्वारा हुए कर्ज खर्च हुए भ्रष्टाचार से संबंधित जानकारी लेकर हम लोग भ्रष्टाचार मुक्त भारत का निर्माण कर सकते हैं। जय हिंद।